जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, आज की इस कुंडली में हम बात करेंगे कुंडली में संतान योग के बारे में कैसे जानें। देखिए, सबसे पहले कुंडली में पंचम भाव के बलाबल को देखा जाता है, संतान सुख के बारे में जाना जाता है। संतान का कारक बृहस्पति कुंडली के अंदर और बृहस्पति की स्थिति जो है अच्छी होनी चाहिए, शुभ होनी चाहिए। चंद्रमा से पंचम भाव के बलाबल को भी देखना जरूरी चाहिए। अब पहला सूत्र ये है, लगन और चंद्रमा और बृहस्पति से पंचम स्थान पाप ग्रहों से युक्त हो, दृष्ट हो और इन स्थानों में शुभ ग्रह न बैठे हो और इन्हें शुभ ग्रह न देखते हो तो भी संतान जो है सुख में जो दिक्कतें आती है। दूसरा क्या है, लगन, चंद्रमा, बृहस्पति और पांचवें स्थानों के स्वामी छठे, आठवें, बारहवें घर में हो तो ये भी अच्छा नहीं होता संतान सुख के लिए। लगन, चंद्रमा और बृहस्पति से पांचवें स्थान से दूसरे स्थान और बारहवें घर में पाप ग्रह हो तो ये भी अच्छा नहीं होता। लेकिन यदि कोई पाप ग्रह पंचम भाव का स्वामी होकर उसी स्थान में हो तो पुत्र हो, लेकिन यदि कोई शुभ ग्रह स्वराशि का होकर पंचम में हो और साथ ही पंचम में पाप ग्रह और शत्रु राशि में हो तो संतान जो है नष्ट करता है। पंचम भाव में मतलब वृषभ राशि हो, सिंह राशि हो, कन्या हो और वृश्चिक राशियां हो तो संतान जो है कम होती है और वह भी समय के कुछ समय बाद जो है अंतराल में संतान होती है। ये राशियां जो है अल्पसुत राशियां जो है कहलाती है। तो प्रिय दर्शकों, एक कुंडली आपके सामने है और ये कुंडली पुत्रहीन योग को बता रही है। देखिए, लगन में सूर्य हो और पंचम भाव में मंगल हो तो जातक पुत्रहीन होता है। ये कुंडली है, देखिए एक निसंतान व्यक्ति की कुंडली है। लगन में सूर्य है और पंचम भाव में इनकी कुंडली के अंदर मंगल बैठे हुए हैं। दूसरी कुंडली आप देखिए, इस कुंडली के अंदर देखिए पंचम भाव में बृहस्पति हो और गुरु से पांचवें भाव में पापी हो तो पुत्रहीन मतलब ऐसा व्यक्ति होता है। ये एक ऐसे व्यक्ति की कुंडली है जिसके पुत्र संतान नहीं हुई, लड़कियां ही हुई। तो इनकी कुंडली में देखिए पंचम भाव में बृहस्पति बैठे हुए हैं, गुरु से पांचवें भाव में पापी ग्रह जो बैठा हुआ है तो ये व्यक्ति पुत्रहीन की कुंडली बन रही है। मेरे प्रिय दर्शकों, अगली वीडियो में कुछ विशेष योग के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, इसलिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली जो वीडियो है वो भी आप देख पाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय भैरव बाबा की।